हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग इरेडा के स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं। इरेडा यानी कि Indian renewable energy development agency. इस स्टॉक का हम लोग एक टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे, देखते हैं कि इसमें हमें सपोर्ट जोन कहां पर देखने को मिल रहे हैं और रेजिस्टेंस जोन कहां पर देखने को मिल रहे हैं। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने अपने ट्रेडिंग व्यू के टर्मिनल पे इरेडा का चार्ट ओपन कर रखा है एंड इसे डेली टाइम फ्रेम पे सेट कर रखा है। इसकी जो आज के दिन पे क्लोजिंग प्राइस है वो है one eighty two rupees sixty पैसा एंड दोस्तों जो इसका फिफ्टी टू वीक हाई बना है वो है two hundred and fourteen rupees eighty पैसा पे। आप कह सकते हो दो सौ पंद्रह रुपये पे इसका फिफ्टी टू वीक हाई है। एंड अगर आप वहाँ से करंट मार्केट प्राइस को कंपेयर करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक अपने 52 वीक हाई से अभी भी 15 से 16% नीचे ट्रेड कर रहा है। एंड स्टॉक में अभी अप ट्रेंड तो बना हुआ ही है, तो चांसेस हैं कि जो 52 वीक हाई है उसका यहाँ पर ब्रेकआउट हो। अभी यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हमें सपोर्ट जोन्स कहाँ पर देखने को मिल रहा है। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर इसका चार्ट थोड़ा लंबे समय का देखें तो आपको देखने को मिलेगा कि हमें एक ये ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। इस ट्रेंड लाइन को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 28 दिसंबर 2023 का जो लो है उसको जोड़ा है। देन इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्टीन्थ मार्च की जो कैंडल है इसका लो जोड़ा है। ये दो कैंडल्स जोड़ करके मैंने ये ट्रेंड लाइन बनाई है। एंड स्टॉक में ये जो ट्रेंड लाइन है ये एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट की तरह काम करेगी। अगर आने वाले दिनों में स्टॉक में करंट मार्केट प्राइस से थोड़ा बहुत भी आपको करेक्शन देखने को मिलता है तो स्टॉक को इस ट्रेंड लाइन पर से सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अगर इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकडाउन होता है तो स्टॉक को अगला सपोर्ट हमें एक सौ बीस रुपए के जोन पे देखने को मिलेगा, जहां पर स्टॉक को यहाँ पहले भी सपोर्ट मिल चुका है। तो आप लोग भी अपने चार्ट के ऊपर ये ट्रेंड लाइन बना लीजिएगा। एंड अगर आपको बहुत ही परफेक्ट रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के साथ एंट्री लेनी है तो आप कोशिश कीजिए कि आप लोग इस ट्रेंड लाइन के बेसिस पर ही इस इरेडा स्टॉक में एंट्री लें। यहाँ पर हमको शॉर्ट टर्म में एक और ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। ये ट्रेंड लाइन आप देख सकते हो मैंने इस तरीके से बना रखी है। यहाँ पर हमें एक ये हाई देखने को मिला था, जिसके बाद यहाँ पर एक ये लो बना, देन इसके बाद एक और हायर हाई बना था, देन इसके बाद एक और लो बना था, देन इसके बाद एक और हायर हाई का फॉर्मेशन हुआ था, देन इसके बाद हमको ये एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फिफ्टींथ अप्रैल की जो कैंडल है इसका लो जोड़ा है, देन इसके बाद थर्टींथ मई की जो कैंडल है इसका लो जोड़ा है। ये दो लो जोड़ करके मैंने ये ट्रेंड लाइन बनाई एंड अभी भी स्टॉक को इस ट्रेंड लाइन पे भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है। बाकी अगर यहाँ पर ऊपर की तरफ मूवमेंट कंटिन्यू रहती है तो स्टॉक के लिए जो सबसे पहला रेजिस्टेंस जोन रहेगा दोस्तों वो टू हंड्रेड रुपीज़ का रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक ने तीन जून को ओपनिंग करी थी, जिसके बाद यहाँ पर करेक्शन हुआ था। तो सबसे पहला जो रेजिस्टेंस रहने वाला है इस स्टॉक के लिए वो दो सौ रुपये का जोन रहेगा। अगर इसका यहाँ ब्रेकआउट होता है तो अगला रेजिस्टेंस इस स्टॉक को हमें यहाँ पर दो सौ पंद्रह रुपए के जोन पे देखने को मिलेगा, जो कि स्टॉक का यहाँ पर 52 वीक हाई जोन है। जैसे ही 215 के जोन का ब्रेकआउट होता है तब आपको यहाँ पर एक बड़ी रैली देखने को मिल सकती है। अभी आप भी मुझे कमेंट करके बताइए क्या आपके पोर्टफोलियो में इरेडा का स्टॉक है अगर है तो आपने उसे कहाँ पर बाय किया था? ऐसा तो नहीं जब इसमें जब ये रैली आई थी एंड 52 वीक हाई बना था दो सौ पंद्रह रुपए के जोन में, यहाँ पर बाय कर लिया हो, तब तो आपका फिर यहाँ पर अभी भी लॉस चल रहा होगा, या फिर स्टॉप लॉस लेके एग्जिट कर दिया होगा, तब तो बहुत ही बढ़िया बात है।
दोस्तों, अगर आपको अपना नया Demat Account ओपन करवाना है then you can open it with Paytm money. यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग चार्जेस हैं पूरे zero rupees and platform fees for thirty days is also zero. इसके साथ ही आपका जो ब्रोकरेज रहने वाला है दस दिनों के लिए वो पूरा जीरो रहने वाला है, फिर चाहे आप किसी भी सेगमेंट में ट्रेड करें। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके अपना Paytm money का Demat Account ओपन करवा सकते हैं।
अभी हम लोग इसका एक बेसिक फंडामेंटल एनालिसिस भी देख लेते हैं। इसके लिए मैं स्टॉकेज के प्लेटफॉर्म पर आ चुका हूं एंड ये हमने इरेडा की डिटेल्स ओपन कर रखी है। यहाँ पर मैं फंडामेंटल वाले सेक्शन में आता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंपनी एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। दोस्तों ये जो इरेडा कंपनी है ये रिन्यूएबल एनर्जी के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके फाइनेंसिंग में मदद करती है। इसकी मार्केट कैप आप देख सकते हैं 48,769 करोड़ की है, यानी कि ये एक मिड कैप स्टॉक है। इसका जो अर्निंग पर शेयर है वो 4.66 का है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 38.95 का है। वहीं इंडस्ट्री का पी आप देखें तो 24.71 का है एंड इसकी जो बुक वैल्यू पर शेयर है वो थर्टी वन रुपीज़ एटी फाइव पैसा की है। प्राइस टू बुक वैल्यू इसका 5.70 का है। अगर आपको बुक वैल्यू के बारे में जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक वीडियो का लिंक दे रखा है, उसमें मैंने बुक वैल्यू क्या होती है उसके बारे में बताया था, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग इसके रिजल्ट सेक्शन में आते हैं एंड क्वार्टर बेसिस पे हम लोग इनकी नेट सेल्स देख लेते हैं। क्वार्टरली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो पिछले दो क्वार्टर से तो इनकी नेट सेल्स लगातार ग्रो हो रही हैं। इसके साथ ही अगर हम लोग इसका नेट प्रॉफिट देख लें तो नेट प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा कि दिसंबर 2023 में था 336 करोड़ का एंड मार्च 2024 में था 337 करोड़ का, यानी कि बहुत ही मिनिमल ग्रोथ है इनके नेट प्रॉफिट में। एंड इसका एनुअल बेसिस पे रिजल्ट देखते हैं, नेट सेल्स देख सकते हैं यहाँ पर एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जो इनकी नेट सेल्स थी वो three thousand four hundred eighty two crore की थी एंड एफ वाई ट्वेंटी फोर में जो इनकी नेट सेल्स रही है वो four thousand nine hundred sixty four crore की रही है। वहीं अगर हम लोग इनका नेट प्रॉफिट देखें एनुअल बेसिस पे तो आप देख सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जो इनका नेट प्रॉफिट था वो एट हंड्रेड सिक्सटी फाइव करोड़ का था एंड एफ वाई ट्वेंटी फोर में जो इनका नेट प्रॉफिट रहा है वो one thousand two hundred fifty two crore का रहा है। इसके साथ ही अगर हम लोग इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लें तो आप देख सकते हैं प्रोमोटर्स का स्टेक यहाँ पर पहले 100% था। ये जो कंपनी है वो पीएसयू स्टॉक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके मेजर शेयर्स होल्ड करती है। यहाँ पर अगर मैं शेयर होल्डर्स वाले सेक्शन में आऊँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इनका प्रमोटर है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, यानी कि government of India. Government of India यहाँ पर 75% स्टेक अभी भी होल्ड करती है। तो इसीलिए यहाँ पर दिसंबर 2023 वाला जो क्वार्टर था उसमें इनका स्टेक जो है वो 75% का रह जाता है, क्योंकि 25% स्टेक इरेडा कंपनी का जो गवर्नमेंट है वो सेल कर देती है पब्लिक मार्केट में। एंड मार्च 2024 में भी जो गवर्नमेंट का स्टेक था वो 75% था, यानी कि कांस्टेंट है लास्ट टू क्वार्टर से। एंड अगर हम लोग यहाँ पर एफआईआई का स्टेक देखें तो आप देख सकते हैं एफआईआई का स्टेक यहाँ पर दिसंबर 2023 में 1.88 का था एंड मार्च 2024 में का रह जाता है, यानी कि एफआईआई ने अपने स्टेक यहाँ पर सेल किया है। वहीं अगर हम लोग डीआईआई का स्टेक देखें तो आप देख सकते हैं डीआईआई भी यहाँ पर दिसंबर 2023 में 4.37% का स्टेक होल्ड करती थी, लेकिन मार्च 2024 यानी कि लास्ट क्वार्टर में डीआईआई ने भी अपना स्टेक यहाँ पर सेल किया, जिसके बाद इनका स्टेक अभी सिर्फ 0.94% का है। तो एफआईआई और डीआईआई ने तो अपना प्रॉफिट बुक किया, क्या आपने भी अपना प्रॉफिट यहाँ पर बुक किया या फिर नहीं? फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।